हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Suhana Ki Rasoi में। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप बाजार जैसा टेस्टी कस्टर्ड कैसे आप अपने घर पर बना सकते हैं इजीली। बहुत ही आसान और झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। मैंने यहाँ पर 3 फ्लेवर के कस्टर्ड पाउडर बनाकर दिखाया, वनीला, चॉकलेट और स्ट्रॉबेरी। बहुत ही कम टाइम पर ये टेस्टी कस्टर्ड पाउडर बनकर तैयार हुआ है। आप इससे बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, जैसे कि custard ice cream, custard fruit और कस्टर्ड श्रीखंड। बहुत ही आसानी से झटपट इससे बनकर तैयार होगा। आप इसे 6-7 महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो वीडियो को आप इन तक जरूर देखें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करने से आपको इसी तरह से नए नए वीडियो देखने को मिलते रहेंगे और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी जरूर कर दें। सबसे पहले हम वनीला कस्टर्ड पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। उसके लिए सबसे पहले 1 कप शक्कर ले लेंगे और 4 टेबल स्पून मैंने ये कॉर्नफ्लावर लिया है और 4 टेबल स्पून ही इसमें हम मिल्क पाउडर भी ले लेंगे। 2 pinch lemon yellow food colour लेंगे और 1 टीस्पून ये मैंने यहाँ पर वनीला एसेंस लिया हुआ है। तो इसे हम एक ग्राइंडिंग जार में ऐड करेंगे। शक्कर ऐड कर देंगे, कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। जो कस्टर्ड पाउडर हम बाजार से ख़रीद के लाते हैं फ्रेंड, उससे भी ज़्यादा ये टेस्टी कस्टर्ड पाउडर बना हुआ है। आप इससे कोई भी आप अपनी पसंद की रेसिपी बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। सारा सामान इसमें ऐड करने के बाद इसे 1 मिनट अच्छे से ग्राइंडिंग जार में चला लेंगे। ये देखिए, बहुत ही आसानी से वनीला फ्लेवर का ये कस्टर्ड पाउडर बनकर तैयार है। आप इसे करीब से देख सकते हैं, मैं इसे आपको चलाकर दिखाती हूँ। बहुत ही कम टाइम पर टेस्टी और लाजवाब वनीला फ्लेवर में ये कस्टर्ड पाउडर बनकर तैयार है। तो आप भी इस तरह से वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर बना सकते हैं। तो ये कस्टर्ड पाउडर बनकर तैयार है। इसे एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। दूसरा कस्टर्ड पाउडर हम यहाँ बनाएंगे चॉकलेट फ्लेवर का। उसके लिए मैंने सब कुछ एक जैसा लिया हुआ, 1 कप शक्कर है, 4 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और 4 टेबल स्पून यहाँ पर मैंने मिल्क पाउडर लिया है। 1 टीस्पून वनीला एसेंस लिया हुआ और 1 टेबल स्पून ये कोको पाउडर लिया हुआ है। सारा सामान इसी ग्राइंडिंग जार में ऐड कर देंगे। आप इससे बहुत ही आसानी से झटपट चॉकलेट फ्लेवर में कस्टर्ड पाउडर बना सकते हैं। बहुत ही आसान और ये झटपट बनने वाली रेसिपी है। सारा सामान इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही साथ 1 टेबल स्पून कोको पाउडर भी ऐड करेंगे। ये बहुत ही आसानी से आपको कहीं पर भी मिल जाएगा। तो इस तरह से ये देखिए चॉकलेट फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर बनकर तैयार है। मैं इसे आपको चलाकर दिखाती हूँ। बहुत ही आसानी से झटपट आप अपनी पसंद के कस्टर्ड पाउडर इसी तरह से बना सकते हैं और इसे महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है। तो इसे भी हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। तीसरा कस्टर्ड पाउडर बनाने के लिए सेम उसी तरह से सारा सामान लेना है। 1 कप शक्कर और 4 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और 4 टेबल स्पून मिल्क पाउडर लेंगे। स्ट्रॉबेरी फ्लेवर लाने के लिए स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का एसेंस लेंगे 1 टीस्पून और 2 पिंच यहाँ पर हमें रेड रोज़ कलर ले लेना है। आपको बहुत ही आसानी से किसी भी सुपरमार्केट में ये मिल जाएगा, तो आप इस तरह से ले सकते हैं। सारा सामान हम इसे ग्राइंडिंग जार में ऐड कर देंगे और 1 मिनट में स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का भी कस्टर्ड पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। 1 टीस्पून इसमें स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का एसेंस ऐड करेंगे और 2 पिंच यहाँ पर रेड रोज़ कलर ऐड करके इस तरह से स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए बाजार जैसा टेस्टी खुशबूदार स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में कस्टर्ड पाउडर बनकर तैयार है। तो फ्रेंड आप भी इस तरह से तीनों फ्लेवर के कस्टर्ड पाउडर आसानी से घर पर बना सकते हैं। बहुत ही आसान और झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। तो इसे भी हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो इसी तरह से मैंने आपको 3 फ्लेवर के कस्टर्ड पाउडर बनाकर दिखाए हैं। जो आपको पसंद है आप बना सकते हैं और बनाकर इंजॉय करें। बहुत ही आसान और झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। 1 मिनट में आप इस तरह से टेस्टी कस्टर्ड पाउडर बाजार जैसा बनाकर तैयार कर सकते हैं। एक कस्टर्ड पाउडर से मैं आपको फ्रूट कस्टर्ड बनाकर दिखाती हूँ। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर आपने नहीं किया है। चैनल सब्सक्राइब करने से आपको हमारे सारे वीडियो नए नए सबसे पहले देखने को मिलेंगे और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी जरूर करें। कस्टर्ड पाउडर को किसी भी एयर टाइट डब्बे में आप 6-7 महीने के लिए इस तरह से स्टोर कर सकते हैं। तो मैं अलग अलग फ्लेवर के कस्टर्ड पाउडर को अलग अलग स्टोर कर दूंगी। यहाँ पर वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर इस तरह से मैंने रेडी कर दिया है। तो इसी तरह से सारा कस्टर्ड पाउडर पैक करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैं 1 कप दूध में आपको फ्रूट कस्टर्ड वनीला फ्लेवर का बनाकर दिखाती हूँ। इसमें मैं 3 टेबल स्पून custard powder add कर रही हूँ। 500 ml दूध का मैं फ्रूट कस्टर्ड बनाकर तैयार कर रही हूँ। अगर आप 1 लीटर दूध का बना रहे हैं तो आप 6 टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर लेकर इस तरह से 1 कप दूध में अच्छे से मिक्स कर ले। कस्टर्ड पाउडर दूध में अच्छे से मिक्स हो चुका है। एक बर्तन में 500 ml दूध को अच्छे से पकने के लिए रख दिया। ये फुल फैट वाला दूध है। दूध को अच्छे से पका लेंगे जब तक इसमें अच्छा सा उबाल ना आ जाए। जब दूध में अच्छा सा उबाल आ जाएगा तब कस्टर्ड पाउडर को एक बार अच्छे से और मिक्स करेंगे और दूध में थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। और यहाँ पर गैस की फ्लेम आपको लो रखनी, लो फ्लेम पर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। कस्टर्ड पाउडर दूध में अच्छे से मिक्स हो चुका है। ये देखिए कस्टर्ड पाउडर मिक्स होते ही दूध काफी अच्छे से गाढ़ा और क्रीमी हो गया है। इसे मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट पकाएंगे। दूध में कस्टर्ड पाउडर ऐड करके इसे मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट पका लिया। ये देखिए काफ़ी अच्छे से गाढ़ा और क्रीमी हो गया। तो इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद भी काफ़ी गाढ़ा हो जाता है। कस्टर्ड पाउडर काफ़ी अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसके ऊपर मलाई की परत भी जमी हुई है। तो इसे भी हम दूध में अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसके ऊपर आप अपनी पसंद के कोई भी कटे हुए ड्राई फ्रूट ऐड करें, जो भी आपको पसंद है। तो इसी तरह से आप अपनी पसंद का कस्टर्ड पाउडर की रेसिपी बनाएं और बनाकर इंजॉय करें। बहुत ही आसान और झटपट बनने वाली रेसिपी है। ये कस्टर्ड पाउडर फ्रेंड बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो आप भी मेरे इस बताए हुए तरीके से फ्रूट कस्टर्ड बनाएं और मेरे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलें कि आपको ये फ्रूट कस्टर्ड का टेस्ट कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें।